ओम शीगड़े शाय नमा राद रहे दोस्तो आप सभी का मेरे चनल बतकता असलोजर में स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि जिन गर्वती महिलाओं ने बेबी बॉय को कंसीव करा होता है उनमें ये लक्षन जरूर दिखाई देते हैं अगर ये लक्षन आप में हैं तो आप काफी हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को ही कंसीव करा है सबसे पहरे लक्षन की बात करें तो दोस्तो अगर गर्वती महिला के पैरों में बदलाव दिखाई दे रहा है यानि सूजन आ रही है कई गर्वती महिला के देखे पैरों में सूजन आती है और कई ओके देखे फेस पर हाथ पैर में भी सूजन दिखाई देती है तो अगर आपकी बॉल्डी पर कहीं पर भी मतलब सूजन आ रही है चाहे पैरों पर चाहे फेस पर चाहे हाथ पैर में तो ये लक्षन देखे लड़का होने का ही माना जाता है दूसरा लक्षन भी बहुत ही सटीक लक्षन है दोस्तो जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी कन्फर्म होती है और शुरुआत के दिनों से ही अगर आपका हलका फलका सिर्दत बना ही रहता है कोई भी कुछ भी आपको कह जाता है तो आपको बहुत जल्दी मतलब घुस्ता आने लग गया है यह आँखों के नीचे आपको आसपास कालापन दिखाई दे रहा है यह आपकी निप्पल बहुत ज़्यादा डाक हो गई है तो यह साइन भी देखे लड़का होने का माना जाता है अगला साइन बहुत ही सटीक है दोस्तों अगर साथे आठे नोवे महिने में अगर यह दर्द आपको मतलब पूरी प्रेगनेंसी के टाइम देखने को मिलता है साथी दोस्तों साथे वाटवे महिने से देखे नाभी के नीचे आपके मतलब ज़्यातर खिचा पड़ता है दर्द महिसूस होता है यानि अपनी बच्चे का जो भार है वेट है आपको नाभी के जब गर में लड़का होता है तो देखे 7-8 महिने में आपकी जो कमर है वो हलकी हो जाती है यानि पतली हो जाती है जैसे 6-7 महिने में अगर आपकी कमर भारी है लेकिन 7-8-9 महिने में आप देखेंगे कि आपकी कमर मतलब पतली हो रही है जो बच्चे का वेट है वो नीचे की का ही माना जाता है मेरी प्रेगनेंस चींट के टाइम पर मैंने मतलब 50 यह जो मिने लक्षन बताएं एंदर्ध का और नीचे की तरफ बच्छे का भार hahona तो यह साइन 100% लड़का होने का ही माना जाता है तो दोस्तों इन लक्षनों से आप काफी हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपने बेबी बॉय को कंसीव करा है दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें और हमेरे चनल को सस्क्राइब करना ना भूलें आप सभी को ओम शी गणिशाय नमा